हलो दोस्तो हमारे एक्टिब और वेदिक टिफ्स चैनल पर आप लोगों की शौगत है जैसे कि आज एक ऐशी और वेदिक नोश्का के बारे में बताएंगे अमर वेल जो ऐशी अमर अमर पोधे हैं ये हर पेड में ऐसे ही फेड के ऑक्षिजन से ही हो जाते हैं ये अमर वेल क के नाम से पाए जाने वाले पोधे इनको आज ऐसी पांच बिमारियों के बारे में बताएंगे कि आपका जैसे सरीर में कोई भी ऐसी बिमारी से आप निजाद पा सकते हैं तो बताएं दादा जी कौन-कौन बिमारी से निजाद पा सकते हैं ये अमर बेल का पोधे बहुत यह बहुत तरह का बिमारी में फैदे करते हैं और आपको जो चार पांच बिमारी का नाम भी बता देते हैं और इनका आप भी पूसिस कीजिएगा और करके दिखिएगा अमार बिल का पोधे यह हैं पहला बिमारी यह है कि सर का बाल जहरना गंजापन होना उसब बिमारी के लिए आप तीस गिराम जो है अमार बिल का रस और तीस गिराम नीम का ते दोनों को मिला कर माथा में लगात्तर पंद्रा दिन आप इस्तेमाल कीजिए अपका गंजापन और बाल जहरना अपका खतम हो जाएगा और एक गंजापन जो है इनहीं का रस और इनहीं का रस 20 गिराम और 20 गिराम निमते जैसे कि दादा जी आप बता रहे हैं कि अमर बेल का रस 30 गिराम और नीम का वाइल 30 गिराम यह उसको मिक्स करने के बाद आप जैसे गंजापन में लगाने के लिए बता रहे हैं यह कि बाल टूटना जहरना यह बंद हो जाएगा यह सक्सम अमर अमर बेल का रस जो बोल रहे हैं यह बहुत सक्सम पावर्फुल जैसे के अमर बेल का सब्सक्रावजे हैं यह इस जो है अमरे का पोधे हैं इस धुसरा पिमारी का दुसरा बिमारी का काम में आता है जैसे माली आपको गठ्याबाद का गठ्याबाद का में आता है इनका जो है इनका जो रज़ नहीं है आप इसका इसका जो अमार बेल का जो पोधे जो है उसमें इक चट्नी बना करके जट्नी बना करके उस गेठ्यां में गेठ्या बाद में जो है उस जगह लगा दीजिए और पट्टी बन इसी तरह आप जो लगत्ता दो चस हफ्ता लगाई आपका गेठ्या बद जैसे दादा जी आप बता रहें कि अमर बेल का चट्नी बना यहां लेफ बना के नहीं कि गेठ्या बात में लगाने के बाद पट्टी बांदे ऑच्छा ठीके दर लगत्तर आप माली जह पहुत बहुत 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 कमाता है बाबासीर का अगर इसको पकड़ लिया इसको हो गया यह जो है इनका रस आप मी numeर समीप सब्सक्राइभ है कि वीजेदा लाइए बीस गराम जीरा पावडर और विज गराम ऑफ काली मरीसका पावडर फ्रीं दूबंए उसको मिलाद कर हुआ इसको मिलास मे Figlio बनिया तरह करके मिला दी जैगा और उसको लहातर जैसे कि आप बताए दादा जी अमर बेल का रस्व 30 ग्राम और जीरा पौडर 20 ग्राम काली मिर्च पौडर 20 ग्राम उसको अच्छी तरह किसे मिक्स करने की बाद वो ज्यादा तो हो गिया आप उसको दो चमच तिन चमच करके पानी में डालके यानिकि परती दिन रात को या स जुआ किस टाम पिना पड़ेगा आपको रात को टाइम में बीलिजेगा सुद्रसमाइब जी और सुबह में एक तैम पील यह खाना हने का निकि कंटीनू यह खपता तक वो पीते रहेगा एक शपता पीजेगा आपको बावासित दूर हो जाएगा और चौथा बेमारी है म अमालियज की जिसका हाइट कम हो गया है को बच्चा का तो यह अमर बेल का जो रस्ग है दो चमच दूद में डाल लीजिए और रात का सोते समय उनको पी लीजिए लगातर आप एक महिना एक अमर बेल का रस और दूद एक गिलास लगातर एक महिना पीजिए आपका ललका का रोंड़ा भी खुल जाएगा और आपको हैट भी समझ में आएगा कि कुछ हैट आगे बढ़ने ल सिंपल आपको दूचार को बताएं और आगे भी बताएंगा जैसे कि आप बताएं अमर बेल का रस बीस ग्राम हाँ एनिकी दूद में डाल के रात में अगर पीए एक सप्ता या पंदरा दिन तक तो उनका हाइड जिसका छोटा है बहुत हाइड कम है उसका तो हाइड बढ कर्यार को दूदुद कर में लाने से यह काम सक्सक्शसफफल हो सकता हुआ Ст Console में सबुस्वा देखेंग को बैंध बैर का घास में Crown ुच्छे गाच में में अगर होगा औहीं अपको यह लगेगा अमार्विल का पोथ है यह जमीन सहीं में 가격 меся SA अधिकलान होगा वता है इसका जो है नीच होता है उसी से जहे है पोगता है यह दुसरा कि खालत है तो यह पोध्य बहुत तरह का लाबदयका है बहुत ब्हुत का काम में आता है अब यह आपको सिंपल दूचार को बताएं आगे अगर मौखा मिलेगा तो आप दूचार को बताएंगे तो दोस्तो अगर हमारे वीडियो अच्छे लगे होंगे तो लाइक शेर करना ना बोले अगर हमारे चैनल पर नहीं हो तो सस्क्राइब और बेल आइकन का गंडी दबाए ताकि हमारे नए नोटिफिशन आप तक पहुंचते रहे जहिन दोस्तो फिर अगले वीडियो में मिलते हैं